गुड मॉर्निंग। आज हम लोग जो है किरण प्रकाशिकी ray optics NCERT chapter number नौ के वीडियो सैंतीस लेकर के मिल रहे हैं। पिछला वीडियो में हम जो है आप लोगों को सूक्ष्मदर्शी के बारे में बात कर रहे थे। सूक्ष्मदर्शी वह यंत्र है जिसकी मदद से छोटी वस्तुओं को देखा जाता है। सूक्ष्मदर्शी दो प्रकार के होते हैं, एक सरल सूक्ष्मदर्शी और एक संयुक्त सूक्ष्मदर्शी। सरल सूक्ष्मदर्शी क्या है? तो एक ऐसा सूक्ष्मदर्शी जिसके द्वारा छोटी वस्तुओं को देखा जाता है। सरल सूक्ष्मदर्शी क्या है? तो एक ऐसा वस्तु, एक ऐसा यंत्र जिसकी मदद से छोटी वस्तुओं को देखा जाता है। सरल सूक्ष्मदर्शी में एक छोटी फोकस दूरी का हम पिछला वीडियो में बताए थे कि आप लोग इस ऑब्जेक्टिव को नोटिस कीजिएगा कि सरल सूक्ष्मदर्शी में छोटी फोकस दूरी का उत्तल लेंस होता है जिसे धातु के फ्रेम में फिट किया रहता है। इस उत्तल लेंस को आवर्धक ग्लास या आवर्धक लेंस भी कहा जाता है। इस छोटी फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस को आवर्धक ग्लास या आवर्धक लेंस भी कहा जाता है। इसके बाद हम बात कर रहे थे कि ये बनावट इसकी क्या है, तो बनावट हम आपको पिछला वीडियो में दिखाए थे। आज हम ये कैसे काम करता है, आखिर हम जैसे बहुत से लोगों को सरल सूक्ष्मदर्शी की मदद से, यानी हम आपको ज्योमेट्री बॉक्स में या कहीं जो देता है तो उससे यदि किसी अक्षर को पढ़ना हो तो अभी भी बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं कि उसको रखे कहाँ। जैसे हम आपको नॉर्मली सवाल करें कि सरल सूक्ष्मदर्शी, मान लीजिए सरल सूक्ष्मदर्शी है तो स, और इसको देखना है तो सरल सूक्ष्मदर्शी को कहाँ रखेंगे, आँख के पास रखेंगे कि वस्तु के पास रखेंगे, ये समझना ज़रूरी है, या बीच में रखेंगे, किधर रखेंगे। सरल सूक्ष्मदर्शी को आखिर हम कहाँ रखेंगे, तो हम आपको बता दें, ऐसे हम बनावट में दिखाने जा रहे हैं। सरल सूक्ष्मदर्शी को हमेशा वस्तु के समीप रखा जाता है, आँख के समीप नहीं। बहुत से लोग गलती कर देते हैं, आँख के पास रख के देखते हैं। आँख के पास नहीं रखना, वस्तु के पास रखना है। जितना नज़दीक वस्तु के रखिएगा उतना ही बड़ा आपको प्रतिबिंब दिखाएगा, उतना ही वस्तु बड़ा दिखेगा। सूक्ष्मदर्शी को वस्तु के समीप रखना जरूरी है। तो वस्तु के समीप रखने क्यों जरूरी है, हम लोग उस पर जो है बात करेंगे। तो इसकी बनावट किस तरह से है, ये काम कैसे करता है, हम उसी के आधार पर समझ जाएंगे।
तो सरल सूक्ष्मदर्शी कैसे काम करता है, सवाल ये है कि सरल सूक्ष्मदर्शी जो है काम कैसे करता है। तो सरल सूक्ष्मदर्शी के काम करने का जो कंसेप्ट है, काम करने का जो तरीका है, आपको पता होगा किसी भी वस्तु को जब हम उत्तल लेंस के फोकस दूरी के अंदर रखते हैं, जब किसी वस्तु को उत्तल लेंस के फोकस दूरी के अंदर रखते हैं तो वस्तु का काल्पनिक, आवर्धित एवं सीधा प्रतिबिंब प्राप्त होता है। जब किसी वस्तु को उत्तल लेंस के सम, उत्तल लेंस के फोकस दूरी के अंदर में रखते हैं, जब किसी वस्तु को उत्तल लेंस के अंदर में रखते हैं तो वस्तु का काल्पनिक, सीधा, आभासी प्रतिबिंब, काल्पनिक, सीधा, आवर्धित प्रतिबिंब हमारा बनता है। तो ये कैसे काम करता है, तो सेम कंसेप्ट है, वही वाला जो कंसेप्ट जिसकी हम बात कर रहे हैं। तो अभी जो है हम देखेंगे कि कैसे ये काम करता है। तो ये उत्तल लेंस हमने बना दिया। अब जो है उत्तल लेंस जब हम बना दिए तो हम फोकस दूरी और वक्रता केंद्र रखेंगे। समझने की कोशिश कीजिएगा, बराबर बराबर दूरी पर हम ले लेंगे तो आपको पता ही है। हम जो है उत्तल लेंस करने के बाद में ये फोकस, ये वक्रता केंद्र, ये फोकस और ये वक्रता केंद्र। पहला सतह का है तो ये मेन फोकस और मेन वक्रता केंद्र, ये द्वितीयक फोकस और द्वितीयक वक्रता केंद्र। वस्तु को फोकस के अंदर रखना है, ये जरूर ध्यान रखिएगा कि वस्तु को फोकस के अंदर रखना है। जो वस्तु, ये कंडीशन आप लोग पहले बना चुके हैं, ऐसा बात नहीं है कि नहीं बात है, आप बना चुके हैं, पढ़े हैं। तो वस्तु को हम फोकस के अंदर रखें तो वस्तु से दो किरण चलेगा, एक किरण सीधा लेंस पर आया, एक किरण सीधा लेंस पर आया, जो लेंस पर आया वो फोकस से होकर गुजरेगा, जो लेंस पर आया वो फोकस से होकर गुजरेगा, और दूसरा जो है प्रकाशीय केंद्र से होकर गुजरेगा। एक जो लेंस पर आया वो फोकस से होकर गुजरेगा और दूसरा जो है प्रकाशीय केंद्र से होकर गुजरेगा। हम इसको पीछे की ओर बढ़ाएंगे, हम इसको पीछे की ओर बढ़ाएंगे।
तो यहाँ कटता हुआ प्रतीत हो रहा है और यही हमारा प्रतिबिंब बना, काल्पनिक सीधा आवर्धित प्रतिबिंब बना हमारा यहाँ पर, जो कि आप देख रहे हो। और यही केस है सरल सूक्ष्मदर्शी में कि किसी भी वस्तु को सरल सूक्ष्मदर्शी से यदि देखना है तो वस्तु को फोकस के अंदर रखना जरूरी है। यदि आप सरल सूक्ष्मदर्शी से किसी वस्तु को देखना चाहते हैं तो वस्तु को फोकस के अंदर होना जरूरी है। जब तक वस्तु फोकस के अंदर नहीं होगा उसका काल्पनिक सीधा और आवर्धित प्रतिबिंब प्राप्त नहीं होगा, यानी बड़ा प्रतिबिंब आपको दिखाई नहीं देगा। यही हमारा इसका कंसेप्ट है। हाँ, ये जो कटने वाली बात है, जो हमारा यहाँ कटा है, जैसे मान लीजिए दिख रहे हैं आपकी सी के अंदर कटा हुआ है, तो जब आप फिगर बनाएंगे तो ये ज़रूरी नहीं कि सी के अंदर ही कटेगा, बस इसके पीछे कटना चाहिए, इसके पीछे या पहले कटना चाहिए। अब ये कहीं भी कट सकता है, यहाँ कट सकता है, यहाँ कट सकता है, यहाँ, यहाँ। हम पहले भी बोल चुके हैं कि जहाँ कटेगा वहाँ प्रतिबिंब बनेगा, ये नहीं कि जहाँ प्रतिबिंब बनेगा वहाँ कटेगा, पहले कटेगा तब प्रतिबिंब बनेगा। ऐसा नहीं कि पहले प्रतिबिंब बनाएंगे तब कटाएंगे, ऐसा नहीं होता। पहले कटेगा, जहाँ कटना है वहाँ कटेगा और फिर वहीं पर हमारा प्रतिबिंब बन जाएगा। तो कुल मिलाकर फिर से एक बार, सरल सूक्ष्मदर्शी की मदद से यदि किसी वस्तु को देखना चाहते हैं तो वस्तु को सरल सूक्ष्मदर्शी के फोकस के अंदर रखना आवश्यक है। जब वस्तु सरल सूक्ष्मदर्शी के फोकस के अंदर रहेगा तो उसका काल्पनिक सीधा और आवर्धित प्रतिबिंब हमें प्राप्त होता है। यही उसकी क्रिया विधि है, सरल सूक्ष्मदर्शी की क्रिया विधि है। सरल सूक्ष्मदर्शी की परिभाषा और उसकी बनावट के बारे में हम पिछला वीडियो में बता चुके थे। अभी हम लोग क्रिया विधि के बारे में देखें। अब हम आवर्धन क्षमता के बारे में बात करेंगे। सरल सूक्ष्मदर्शी के आवर्धन क्षमता क्या होती है, सरल सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता का क्या केस है। तो आवर्धन क्षमता में हमेशा दो केस देखा जाता है। एक, जब अंतिम प्रतिबिंब जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी पर बने। हमेशा आवर्धन क्षमता में दो केस देखा जाता है, जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी पर बने, जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी पर बने तो सूत्र होता है आवर्धन क्षमता का m बराबर one plus D by F, m बराबर one plus D by F. ये सूत्र को सिद्ध भी किया जा सकता है, इस सूत्र को सिद्ध भी किया गया है, लेकिन हम लोग को एग्जाम में जब भी पूछेगा सरल सूक्ष्मदर्शी से रिलेटेड तो दो नंबर का क्वेश्चन पूछेगा, जब भी पूछेगा दो नंबर के, इसीलिए हमने डायरेक्ट लिखा हुआ है m बराबर one plus D by F, जहां डी क्या है, स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी। डी है स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी मतलब 25 सेंटीमीटर। एफ क्या है? लेंस की फोकस दूरी। एफ हमारा लेंस की फोकस दूरी है और एम तो जानते ही होंगे आवर्धन क्षमता है। तो ये हमारा जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी पर बने तब के लिए है कि जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी पर बनेगा तो एम बराबर one plus D by F होता है। जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी पर बनेगा तो आवर्धन क्षमता एम बराबर one plus D by F, जहां डी है स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी और एफ है लेंस की फोकस दूरी। जब अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बने, सेकंड केस है इसका कि जब अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बने, जब अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बने, जब अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बनेगा तो m बराबर डी बाई एफ होता है। One plus D by F नहीं, केवल डी बाई एफ होगा। ये हमारा सरल सूक्ष्मदर्शी के आवर्धन क्षमता के दो केस। जब भी आवर्धन क्षमता की बात होगी दोनों ही केस की बात होगी। अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, जब अंतिम प्रतिबिंब 25 सेंटीमीटर पर बनेगा तो ये सूत्र लगेगा, जरूर ध्यान रखिएगा। और जब अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बनेगा तो ये सूत्र लगेगा, यह हमेशा याद रखिएगा। इसके बाद यहीं पर एक वर्ड हम चर्चा कर रहे हैं, ये आपको बुक में या नोट्स में नहीं मिलेगा, ये कंसेप्ट आपको समझना होगा। एक इसको ट्रिक कहिए, जो कहिए आप, सामान्य स्थिति, ये सामान्य स्थिति वाला वर्ड आपको हमेशा मिलेगा, दूरबीन में भी मिलेगा, सूक्ष्मदर्शी में भी मिलेगा। सामान्य स्थिति वाला वर्ड जो है दूरबीन में भी मिलेगा, सूक्ष्मदर्शी में भी मिलेगा। यदि कहीं पर लिखा हुआ है सूक्ष्मदर्शी में कि प्रतिबिंब सामान्य स्थिति में है या सूक्ष्मदर्शी के सामान्य स्थिति का वर्णन किया गया है, तो सूक्ष्मदर्शी में सामान्य स्थिति का मतलब हुआ कि अंतिम प्रतिबिंब 25 सेंटीमीटर पर बन रहा है। बात को जरूर नोटिस कीजिएगा। सूक्ष्मदर्शी में 25 सेंटीमीटर का मतलब हुआ सामान्य स्थिति और दूरबीन में सामान्य स्थिति का मतलब हुआ अनंत। सूक्ष्मदर्शी में सामान्य स्थिति का मतलब 25 सेंटीमीटर और दूरबीन में सामान्य स्थिति का मतलब हुआ अनंत। इस वर्ड को जरूर नोटिस कीजिएगा कि सूक्ष्मदर्शी में सामान्य स्थिति का मतलब हुआ सूक्ष्मदर्शी में 25 सेंटीमीटर और दूरबीन में सामान्य स्थिति का मतलब हुआ अनंत। जरूर नोटिस कीजिएगा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक पॉइंट हमने आपको बताया। तो ये हमारा सरल सूक्ष्मदर्शी की बनावट हम पिछला वीडियो में बताया दिए, डेफिनेशन भी दे दिए थे।
अभी सरल सूक्ष्मदर्शी का ये क्रियाविधि हुआ, कैसे काम करता है। तो सरल सूक्ष्मदर्शी की मदद से यदि किसी वस्तु को देखना है तो वस्तु को उसके फोकस के अंदर में रखना होगा। सरल सूक्ष्मदर्शी के आवर्धन क्षमता की बात करें तो दो केस, जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दर्शन के न्यूनतम दूरी पर बने तो आवर्धन क्षमता एम बराबर one plus D by F, जहां डी है स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी और एफ है लेंस की फोकस दूरी। और जब अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बने तो आवर्धन क्षमता एम बराबर डी बाई एफ। ये हमारे दो केस हो गए। अभी हम बात करेंगे कि सरल सूक्ष्मदर्शी का उपयोग कहाँ कहाँ है। ऐसे हम पिछला वीडियो में उपयोग बता चुके थे, लेकिन अभी हम बोर्ड पर लिख दे रहे हैं कि सरल सूक्ष्मदर्शी का उपयोग क्या होता है। सरल सूक्ष्मदर्शी के उपयोग की हम बात करें तो सरल सूक्ष्मदर्शी का पहला उपयोग है अखबार पढ़ने में। सरल सूक्ष्मदर्शी का पहला उपयोग हो गया अखबार पढ़ने में। दूसरा उपयोग की हम बात करें तो हस्तरेखा देखने में, जो पंडित जी लोग देखते हैं हस्तरेखा देखने में, ये हमारे समाज का एक बहुत बड़ा विडंबना भी है। हस्तरेखा देखने में हमारे हाथ की रेखा देख करके नसीब वो बताता है जिसका नसीब खुद ही खराब हो। आप देखे होंगे रोड पर बैठा हुआ व्यक्ति आपका नसीब बता रहा है, जो खुद बोरा बिछा कर रोड पर बैठा हुआ है, झोला लेके घूम रहा है, वो व्यक्ति आपका हाथ की रेखा देख के बताता है कि नसीब आपका कैसे बदलेगा। तो खैर वो तो हम बाद में बात करेंगे। हस्तरेखा देखने में भी सरल सूक्ष्मदर्शी का उपयोग होता है। इसके बाद में हम कहें प्रयोगशाला में, प्रयोगशाला में प्रयोगशाला में जो है एक एक बारीकियां देखी जाती है कि हाँ कितना सेंटीमीटर पर है, कहाँ पर है, कितना इंच पर है, क्या पॉइंट है। यदि कोई इस तरह की चीज़ें देखनी होती है स्केल कर सकते हैं। प्रयोगशाला में जो है स्केल देखा जाता है, वर्नियर स्केल। यदि इसको पूरा बोलें तो वर्नियर स्केल देखने में भी सरल सूक्ष्मदर्शी का उपयोग होता है। चौथा हम बात करें आभूषण बनाने में, जो हमारे स्वर्णकार हैं जो गहना बनाते हैं लोग, तो आप देखते होंगे गहना में भी बहुत छोटी छोटी बारीकियों को फिट किया जाता है, उसको एडजस्ट किया जाता है। तो गहना बनाने के लिए भी सरल सूक्ष्मदर्शी का लोग इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद है घड़ीसाज द्वारा घड़ी बनाने में, घड़ीसाज द्वारा घड़ी बनाने में घड़ीसाज भी जो है इसी का इस्तेमाल करते हैं। चूँकि ऐसे कुछ केस थोड़ा सा समझ लीजिएगा, कुछ आप लोगों के दिमाग में सवाल आ सकता है कि घड़ीसाज जब घड़ी बनाते हैं तो वो लोग जो है सरल सूक्ष्मदर्शी को आँख के पास में रखते हैं, आँख में लगा कर रखते हैं। इसका रीज़न ये है कि उनका दोनों हाथ व्यस्त होता है, दोनों ही हाथ बिजी होता है। लेकिन यदि बेहतर आप दुकान में जाइएगा, बड़े-बड़े दुकान में जाइए जहाँ पर घड़ी का मरम्मत होता है या मैन्युफैक्चरिंग होता है, तो वहाँ पर आप देखेंगे कि वो लोग आँख में नहीं लगाते हैं, वो एक शीशा रहता है, टेबल के ऊपर शीशा है, उस शीशा ही वो पूरा मान के चलिए वो सरल सूक्ष्मदर्शी है, और नीचे रख करके वो लोग काम करते हैं, ऊपर में शीशा में वो देख रहे हैं। तो वहाँ पर जो है इस तरह कंडीशन होता है। लेकिन यहाँ दुकान में जो वो लोग आँख में ही लगा लेते हैं, इसलिए क्योंकि उनके पास विकल्प नहीं है, एक हाथ रख करके एक हाथ से काम होगा नहीं, इसीलिए जो है उनके पास मजबूरी है इस तरह से काम करना। तो उतना बड़ा नहीं दिखता, थोड़ा बहुत बड़ा ही उनको दिख पाता है। तो ये हमारे बहुत से इसके उपयोग हैं। हम बताए थे कल पिछला वीडियो में, पंचांग देखने में भी पंडित जी लोग देखते हैं, इस तरह के केसों में भी जो है सरल सूक्ष्मदर्शी का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये हमारा सरल सूक्ष्मदर्शी हुआ। अभी हम लोग संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के बारे में बात करेंगे। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी आज का एक बहुत ही महत्वपूर्ण आपका टॉपिक है, खास करके संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की संरचना, बनावट आप लोग आठवें में और दसवां में भी पढ़े होंगे। यहाँ पर हम बनावट समझेंगे, इसका बनावट थोड़ा सा अपने आप में टफ होगा। एक और हम थोड़ा बात कर लें, किरण प्रकाशिकी चैप्टर के बाद हम लोग जो है अब यूट्यूब पर वीडियो नहीं डालेंगे, आपको यूट्यूब पर वीडियो नहीं मिलेगा। जो भी पढ़ाई चल रहा है किरण प्रकाशिकी चैप्टर के बाद हम अगला चैप्टर जो स्टार्ट करेंगे, किरण प्रकाशिकी चैप्टर के पढ़ाने के बाद हम यहाँ इसको रोकेंगे और अब चैप्टर नंबर वन स्टार्ट करेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक। और इलेक्ट्रोस्टैटिक जो स्टार्ट होगा वो आपको मोबाइल ऐप में ही उसको वीडियो मिलेगा। जो अपने कोचिंग का ऐप हमने बताया था, कंसेप्ट ऑफ physics के नाम से ऐप है, तो ये जो ऐप है ये आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। क्या प्रोसेस है सब हम आपको एक वीडियो बना कर डाल चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो उसी ऐप में जो है हम लोग वीडियो देखेंगे, नोट्स भी अब आपको उस ऐप में मिल जाएगा। अभी हम उसमें नोट्स नहीं डाले हैं, लेकिन नोट्स जो है तुरंत ही डालेंगे, क्योंकि हम अब दूसरा कॉपी किसी और से मंगाए हैं। क्योंकि अभी तक हम आपको जो नोट्स देते हैं वो पुराने किस 2016 के बैच के किसी स्टूडेंट का है, तो उसमें कुछ गलतियां भी है। तो अब इस बार जो है 2020 के किसी एक स्टूडेंट का हमने कॉपी मांगा है, तो उसी से जो है आप सोचेंगे कि आपको उपलब्ध कराया जाए। देखते हैं उसमें कहाँ तक सही है क्या है। जैसे वो मेरे पास कॉपी आ जाता है उसका नोट्स का फ़ोटो जो है हम आपको गुरु ये मोबाइल ऐप में डाल देंगे। कुल मिलाकर के किरण प्रकाशिकी चैप्टर के बाद वीडियो जो है आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगा, सब लोगों को मोबाइल ऐप में ही आना होगा। सब लोगों को मोबाइल ऐप इंस्टॉल करना होगा। उसके बाद उसमें साइन अप करने के लिए जो फॉर्म फिलअप करना है फॉर्म भर दीजिए। उसके बाद हम जो है अलाउ कर देंगे, तो आपको मैसेज मिल जाएगा कि हाँ सर हमें अलाउ कर दिए, तो फिर आप जो है वीडियो देख सकते हैं मोबाइल ऐप में। नोट्स भी मिल जाएगा, सब चीज़ आपको उसी मोबाइल ऐप में मिल जाएगा। तो ज़रूर इस चीज़ को नोटिस कीजिएगा, सब लोग ध्यान दीजिएगा और सबको बताइए कि जो है क्या सर बता रहे हैं। बहुत से लोग आधा अधूरा देख रहे हैं। तो खैर, और एक और बात है, अब गाड़ियाँ चलने लगी हैं, तो यदि पॉसिबल हो, आप गांव से आने का आपको मन कर रहा हो तो आप आरा आइए, डेरा पर अब रह करके पढ़ाई कीजिए। इतना दिन आप, क्योंकि डेरा पर रह करके पढ़ाई में जो आपको बेनिफिट होगा वो गांव पर उस तरह से पढ़ाई आपका नहीं हो रहा है। ये आप भी महसूस कर रहे होंगे कि गांव पर पढ़ाई का माहौल और डेरा पर पढ़ाई का माहौल में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। तो आप यहाँ रह करके आकर के पढ़ाई करें। अब यहाँ रह के पढ़िएगा तो अपने टीचर से जा कर के मुलाकात भी कर सकते हैं। किसी भी कोई भी टॉपिक प्रॉब्लम हो, न्यूमेरिकल पूछना हो, डायरेक्ट आप कोचिंग में जाइए, लगभग लगभग सब शिक्षक जो है कोचिंग में आपको मिल जाएंगे। अब आप जाइए, न्यूमेरिकल पूछ सकते हैं। इसके साथ कोचिंग भी आशा करते हैं कि हम लोग बहुत जल्द खुलेगा। जून में यदि नहीं भी खुलेगा तो जुलाई में तो सरकार का भी आदेश है। ऐसे देखिए क्या होता है, अरवल में जून में ही खुल रहा है, तो शायद भोजपुर में भी कुछ हो ऐसा, देखिए क्या होता है। अभी हम लोग जो है संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के बारे में बात करेंगे। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी क्या है? तो सरल सूक्ष्मदर्शी में और संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी को यौगिक सूक्ष्मदर्शी भी कहा जाता है। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी को यौगिक सूक्ष्मदर्शी भी कहा जाता है। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी, यौगिक सूक्ष्मदर्शी, यौगिक माने जोड़ा। तो सरल सूक्ष्मदर्शी में एक ही लेंस होता है, लेकिन संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में दो लेंस होते हैं। सरल सूक्ष्मदर्शी में एक ही लेंस है, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में दो लेंस है। तो सरल सूक्ष्मदर्शी से हम छोटी छोटी वस्तुओं को देखते हैं, लेकिन संयुक्त सूक्ष्मदर्शी से अत्यंत सूक्ष्म वस्तुओं को देखते हैं, अत्यंत सूक्ष्म, जैसे ब्लड के पार्टिकल, ब्लड के अंदर के पार्टिकल देखना हो, जल के अंदर के कीड़े को देखना हो, इस तरह से जो हम लोग देखते हैं। आप जो लोग बायो के स्टूडेंट होंगे वो देखे भी होंगे संयुक्त सूक्ष्मदर्शी। जो लोग बायो के स्टूडेंट नहीं हैं और देखना चाहते हैं तो आप जाइए जहाँ पर आप ब्लड जांच कभी देते होंगे तो वहाँ देखिए, वो लोग संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के मदद से ही टेस्टिंग कहीं कहीं करते हैं। तो कहने का मतलब संयुक्त सूक्ष्मदर्शी एक ऐसा यंत्र है जिसके द्वारा अत्यंत सूक्ष्म वस्तुओं को देखा जाता है। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की मदद से अत्यंत सूक्ष्म वस्तुओं को हम लोग देखते हैं। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में छोटी फोकस दूरी के दो उत्तल लेंस, समझिए वर्ड को, उसमें एक उत्तल लेंस था, इसमें दो उत्तल लेंस, इसमें दो उत्तल लेंस होता है। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में छोटी फोकस दूरी के दो उत्तल लेंस होते हैं। दोनों उत्तल लेंस को समाक्षीय ढंग से, समाक्षीय का मतलब होता है समान अक्ष, एक ही अक्ष में, एक ही लेवल में, दोनों उत्तल लेंस को समाक्षीय ढंग से धातु के खोखली नली में फिट किया रहता है, व्यवस्थित किया रहता है। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में दो उत्तल लेंस होते हैं। दोनों उत्तल लेंस को समाक्षीय ढंग से खोखली नली में व्यवस्थित किया रहता है।
नली में पेंच लगा होता है, स्क्रू। पेंच की मदद से हम लेंस को ऊपर नीचे कर सकते हैं, लेंस के पेंच की मदद से लेंस को समायोजित कर सकते हैं, व्यवस्थित कर सकते हैं, खिसका सकते हैं, जो कहिए आप। तो पेंच की मदद से लेंस को हम व्यवस्थित कर सकते हैं, खिसका सकते हैं, जगह चेंज कर सकते हैं। एक लेंस वस्तु के समीप होता है जबकि दूसरा लेंस नेत्र के समीप होता है। जो लेंस वस्तु के समीप होता है उसे वस्तु लेंस या अभिदृश्यक, अंग्रेजी की बात करें तो ऑब्जेक्टिव लेंस। जो लेंस वस्तु के समीप होता है उसे वस्तु लेंस या अभिदृश्यक कहेंगे, और जो लेंस नेत्र के समीप होता है उसे नेत्रिका कहेंगे, आई लेंस या आईपीस भी कहते हैं। आई लेंस को आईपीस भी कहते हैं। तो फिर से एक बार, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में दो उत्तल लेंस होते हैं। दोनों उत्तल लेंस धातु के फ्रेम में खोखली नली में समाक्षीय ढंग से व्यवस्थित होते हैं। नली में पेंच लगा होता है। पेंच की मदद से दोनों लेंसों के बीच की दूरी परिवर्तित की जा सकती है। इसमें एक लेंस वस्तु के समीप होता है जबकि दूसरा लेंस नेत्र के समीप होता है। जो लेंस वस्तु के समीप होता है उसे वस्तु लेंस या अभिदृश्य कहते हैं, और जो लेंस नेत्र के समीप होता है उसे नेत्रिका कहते हैं। जो लेंस नेत्र के समीप होता है उसे नेत्रिका कहते हैं। अब हम बात करेंगे, ये रहा बनावट के बारे में। अब ये क्रिया विधि, ये काम कैसे करता है, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की मदद से कैसे किसी वस्तु को देखते हैं, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी कैसे किसी वस्तु को बड़ा दिखाता है, हम लोग उस पर बात करेंगे। तो हम पूरा फिगर बना करके आपको बोर्ड पर दिखाते हैं। चित्र में आप चित्र में आप जो है संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का फिगर देख सकते हैं। ये संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की क्रिया विधि है। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की बनावट एक तरह से कहेंगे तो आपको नहीं दिखेगा, क्योंकि उस तरह का बनावट संयुक्त सूक्ष्मदर्शी कैसा होता है ये नहीं, काम लेकिन कैसे करता है, इसकी क्रिया विधि क्या है, ये पूरे डायग्राम में आपको दिखाया गया है। इस डायग्राम में हम कुछ सेकंड के लिए आपको समय दिए हैं, आप वीडियो को पुश करके या स्क्रीनशॉट ले करके इस डायग्राम को भी आप उतार सकते हैं, देख सकते हैं। ऐसे नोट्स मिलेगा तो आप उससे भी बना सकते हैं, देख सकते हैं। तो ये रही हमारे संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का कंडीशन। अब हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि इसको बनाते कैसे हैं।
इसमें क्या-क्या ध्यान देना है। तो सबसे पहले हम आपको कुछ चीज़ें इसमें बता दे रहे हैं और उसके बाद ये कैसे हम बनाएंगे, क्योंकि इसको बनाना बहुत टफ है, जिसकी हम बात कर रहे थे, इतना आसान नहीं है। हाँ, बिना मापे बनाना है तब तो सब सही है, जब बिना मापे कुछ भी करना हो तो, तो सब सही है, लेकिन यदि आप कंसेप्ट के आधार पर बनाएंगे, एक एक पॉइंट को समझ करके बनाएंगे, तो इसमें आपको मिस्टेक जरूर बहुत ज़्यादा होती है, गलतियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं। जैसे हम लोग कुछ पॉइंट्स को समझ लेते हैं। शुरुआत यहाँ से है। <clears throat> ये हमारा वस्तु लेंस है, तो वस्तु लेंस है तो वस्तु हमारा ए बी हुआ, तो वस्तु लेंस से ए बी हमारा यू ओ दूरी पर है। वस्तु लेंस से ए बी जो है वो यू ओ दूरी पर है। वस्तु दूरी यहाँ पर वस्तु लेंस वाला यू ओ लिखा हुआ है। और ए बी जो रखा गया है वो रखा हुआ है सी डैश और एफ डैश ओ के बीच में। ऐसे नियम तो ये कहता है, जेन्युइन नियम जिसकी हम बात कर रहे हैं, कि जितना ज़्यादा एफ के नज़दीक होगा, मतलब ए बी जो है वो यहाँ हो, यहाँ हो, यहाँ हो, जितना ही नज़दीक होगा उतना ही बेहतर है। क्योंकि हम थ्योरी में लिखवाएंगे कि ए बी को फोकस के ठीक बाद रखा गया है, फोकस के ठीक बाद रखा गया है, तो ठीक बाद तो है नहीं, थोड़ा सा हम दूर रखे हैं, इसीलिए थोड़ा दूर रखे हैं, क्योंकि हम यदि ठीक बाद रखते ना, यहाँ पर रखते ना, तो ये ए डैश बी डैश इतना बड़ा बन जाता, तो ए डैश बी डैश इतना बड़ा बनता तो ये वाला इतना बड़ा बनता, उसके नीचे बोर्डे नहीं है मेरा, कहाँ से आपको फिगर समझा पाते हैं। इसीलिए थोड़ा सा हमने इसको दूर ही रखा है। समझ में आ गया रीजन कि जितना ही फोकस के नज़दीक होगा उतना ही ये बहुत बड़ा बनाएगा। तो ए बी को यानी वस्तु को वस्तु लेंस के फोकस के ठीक बाद रखा गया है। तो वक्रता केंद्र और फोकस के बीच यदि वस्तु रहेगा तो उसका प्रतिबिंब जो है वक्रता केंद्र के अनंत के बीच बनेगा, यानी वक्रता केंद्र के बाद बनेगा। तो सी डैश सी ओ के बाद बना है ए डैश बी डैश प्रतिबिंब, जो कि इसका प्रतिबिंब है भी ओ। वस्तु लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब भी ओ, जो कि ए डैश बी डैश है, भी ओ दूरी पर है। यह रहा वस्तु लेंस का सिस्टम। अब हम बात करेंगे नेत्रिका लेंस। नेत्रिका लेंस के फोकस के अंदर में है ए डैश बी डैश। नेत्रिका लेंस के फोकस के ठीक अंदर में है ए डैश बी डैश। और अभी जस्ट हम आपको बताए हैं कि यदि वस्तु उत्तल लेंस के फोकस के अंदर में हो तो उसका काल्पनिक सीधा और आवर्धित प्रतिबिंब प्राप्त होता है। अभी जस्ट कुछ देर पहले इसी वीडियो में आपने देखा, तो वही है। इसको उलट के देखा जाए, चूँकि फिगर उल्टा है, पलट के देखा जाए, यदि इसको यहीं से आप पलट के कल्पना करें तो ये वस्तु जो यहाँ है वो ऐसे होगा और जो प्रतिबिंब यहाँ है वो यहाँ होगा।
तो वस्तु यदि फोकस के अंदर में हो तो उसका काल्पनिक सीधा और आवर्धित प्रतिबिंब प्राप्त होता है, जैसा कि आप देख रहे हो। अब जब आप फिगर इसको बनाना है तो जो बारीकियां नोटिस करना है उसको जरूर ध्यान दीजिएगा कि ये जो ए डैश बी डैश है इसके फोकस के अंदर में है, तो जितना फोकस इधर होगा उतना ही फोकस इधर होगा, तो आपको पता ही होगा कि दोनों तरफ फोकस दूरी बराबर होता है, तो जितना इधर है उतना ही इधर है। यहाँ पर वक्रता केंद्र और फोकस के बीच वस्तु रखा हुआ है, तो प्रतिबिंब जो बनेगा वो वक्रता केंद्र और अनंत के बीच बनेगा, वक्रता केंद्र और अनंत के बीच बना है। ये वस्तु दूरी है, ए डैश बी डैश का इस लेंस से दूरी कितना है, तो यू ई है। ए डैश बी डैश का, चूँकि ए डैश इसके द्वारा जो बना प्रतिबिंब है, ये तो हम बहुत बार बोल चुके हैं, इसके द्वारा जो बना प्रतिबिंब है वो इस लेंस के लिए वस्तु का काम कर रहा है। इसके द्वारा जो बना प्रतिबिंब है वो इस लेंस के लिए वस्तु का काम करता है। तो हम कितनी बार बोल चुके हैं कि पहले लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब दूसरे लेंस के लिए वस्तु का काम करेगा, दूसरे द्वारा बना प्रतिबिंब तीसरे के लिए वस्तु का काम करेगा, ऐसा हमने कितनी बार बोल चुके हैं। तो वही बात है, पहला लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब है ए डैश बी डैश, और पहला लेंस द्वारा जो बना प्रतिबिंब है वो दूसरे लेंस के लिए वस्तु का काम करता है, तो ये वस्तु दूरी हो गया यू ई। और ये जो ए डैश बी डैश है चूँकि फोकस के अंदर में है तो इसका काल्पनिक सीधा और आवर्धित प्रतिबिंब A double dash B double dash बन रहा है। अब थोड़ा सा जब आप फिगर बनाइएगा तो इसको भी जरूर ध्यान रखिए कि A double dash B double dash जो प्रतिबिंब है ये कहीं भी बन सकता है, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, इस लेंस के पास में भी बन सकता है, इसके पीछे भी बन सकता है, वहाँ भी बन सकता है, मतलब ये कहीं भी बन सकता है। ये मत सोचिएगा कि आप बनाते समय कि हमको इधर ही कटाना है। बार बार बोलते हैं, हम अभी जस्ट पीछे बोल रहे थे कि जहाँ कटेगा वहाँ प्रतिबिंब बनेगा, ये नहीं कि जहाँ प्रतिबिंब बनेगा वहाँ कटाएंगे, ऐसा नहीं है। तो ये इसके पीछे कहीं भी बन सकता है, कहीं भी। हम यहाँ तक बोल दिया कि लेंस के सामने भी बन सकता है। तो इस चीज़ को ज़रूर नोटिस कीजिएगा। अब ये बनाना कैसे, ये दोनों लेंसों के बीच की दूरी है एल, ये एफ ही है, तो इधर एफ ही हुआ, तो इधर एफ डैश ई हुआ, इधर एफ ही हुआ मुख्य फोकस दूरी, इधर लेफ्ट साइड है तो एफ डैश ई हुआ, ये द्वितीय फोकस दूरी। अब ये कैसे हमने बनाया है अब वो हम आपको दिखाने जा रहे हैं, ध्यान दीजिए। तो अभी हम बनावट के बारे में ये कैसे बनाया था हमने, कैसे बनाया जाता है उसको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। ज़्यादा परेशान नहीं होना है। सबसे पहले इसका कंसेप्ट क्या है तो समझिएगा, कोई बड़ा बात नहीं है यदि नोटिस करिएगा तब। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में दो उत्तल लेंस के केस का सम्मिलित रूप है एक साथ। उत्तल लेंस का दो केस, दोनों का सम्मिलित रूप है यहाँ पर। जैसे हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे, समझिएगा। ये फर्स्ट केस है, ये उत्तल लेंस हुआ, ये इसका फोकस, ये वक्रता केंद्र, ये फोकस और ये वक्रता केंद्र। वस्तु जो रखा हुआ है फोकस और वक्रता केंद्र के बीच रखा हुआ है, तो जो इसका प्रतिबिंब बनेगा वो फोकस और सॉरी वक्रता केंद्र और अनंत के बीच बनेगा। जो प्रतिबिंब बनेगा वक्रता केंद्र और अनंत के बीच बनेगा। ये केस हुआ हमारा। वस्तु जो रखा हुआ है वक्रता केंद्र और फोकस के बीच रखा हुआ है, तो प्रतिबिंब जो बनेगा वक्रता केंद्र अनंत के बीच बनेगा। ये आप भी जानते हैं कि वक्रता केंद्र अनंत के बीच बनता है। अब ये एफ डैश सी डैश हुआ, ये एफ और सी हुआ। वस्तु लेंस के लिए है तो एफ ओ और सी ओ लिख दिए हैं हम। ये वस्तु ए बी हुआ, वस्तु दूरी यू ओ हुआ और ये प्रतिबिंब दूरी भी ओ हुआ। वस्तु दूरी यू ओ, प्रतिबिंब दूरी भी ओ। ये हमारा फर्स्ट केस हो गया। जहाँ तक हम समझ रहे हैं कि आपको प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा, क्योंकि ये केस आप पहले भी पढ़ चुके हैं, ये केस आप पहले से भी जानते हैं। अब हम बात करेंगे एक और केस के बारे में। ये दूसरा लेंस हुआ। दूसरा लेंस को आपको इस तरह से लेना है फोकस, कि जैसे ही हम फोकस दूरी लें तो फोकस दूरी जो है इतना लेना है कि ये जो प्रतिबिंब है वो इसके फोकस के अंदर आ जाए। माने हमें फोकस दूरी दूसरे लेंस के लिए इतना लेना है जिससे कि ये जो प्रतिबिंब है वो इसके फोकस के अंदर में आ जाए। जैसे मान लिया हम ले लिए 18 सेंटीमीटर, हम जो है 18 सेंटीमीटर ले लिए तो 18 सेंटीमीटर दाहिने तरफ भी लेना होगा। अब 18 ले लिए तो इसके फोकस के अंदर में आ गया। ये एग्जाम्पल की हम बात करें कि हमें इतना मापना है कि इस ये जो प्रतिबिंब है वो इसके फोकस के अंदर में आ जाए, तो जितना इधर होगा उतना ही इधर होगा। अब इसको आप एक तरह से कॉपी पलट करके भी बना सकते हैं। कॉपी पलट लीजिए और तब बनाइए। ये प्रतिबिंब जो है इसके लिए वस्तु का काम करता है, उल्टा फिगर है। वस्तु यहाँ से दो किरण निकलेगा, एक किरण सीधा लेंस पर जाएगा, जो लेंस पर जाएगा वो फोकस से होकर गुजरेगा, दूसरा डायरेक्ट प्रकाशीय केंद्र से होकर गुजरेगा। चूँकि हम देख रहे हैं कि उधर कट नहीं रहा है तो इसको हम पीछे की ओर बढ़ाएंगे और जहाँ कटेगा वहीं हमारा प्रतिबिंब बनेगा। फाइनल हो तो गया, कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ भी वस्तु से दो किरण निकला था, एक किरण सीधा लेंस पर गया, जो लेंस पर गया वो फोकस से होकर गुजरा, दूसरा प्रकाशीय केंद्र से होकर गुजरा। अगले केस में हम देख पा रहे हैं कि यहाँ भी वस्तु से दो किरण निकला, एक किरण सीधा लेंस पर गया, जो लेंस पर गया वो फोकस से होकर गुजरा, दूसरा प्रकाशीय केंद्र से होकर गुजरा। दोनों को पीछे कर बढ़ा दिया, यहाँ पर कटा, जहाँ कटा वहाँ प्रतिबिंब बना। ये इसके लिए वस्तु है तो वस्तु दूरी यू ई, प्रतिबिंब दूरी जो है डी हमने लिया है, फोकस दूरी एफ ई दिया हुआ है। ये हमारा दो अलग-अलग केसों का सम्मिलित रूप है संयुक्त सूक्ष्मदर्शी। दो अलग-अलग केस को एक साथ मिला के बनाया गया है। तो दोनों केस कौन-कौन से हैं एक बार हम बोर्ड पर लिख दे रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। पहला केस ये हुआ कि जब वस्तु वक्रता केंद्र एवं फोकस के बीच हो। ये वाला केस का कंडीशन आप लोग बनाए। आपसे ये फिगर संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का बन जाए तो बहुत अच्छी बात है, एक बार में नहीं बने तो हम अगले वीडियो में भी एक बार फिर से इस पर चर्चा करेंगे इसके बनाने का। चूँकि ये वीडियो का लेंथ लंबा हो गया है इसीलिए हम थोड़ा सा इसको रोक रहे हैं। तो आप अगले वीडियो में भी हम इसको बना के दिखाएंगे, आप लोग कोशिश कीजिएगा इस वीडियो से बनाने की। तो पहला केस है जब वस्तु वक्रता के अंदर फोकस के बीच हो, ये वाला केस आप पहले प्रैक्टिस कर लीजिए। उसके बाद सेकंड केस है जब वस्तु फोकस के अंदर हो, फोकस के अंदर हो या फोकस और प्रकाशीय केंद्र के बीच हो। आपको पता होगा लेंस में हम छह केस बताए थे उत्तल लेंस में, तो उत्तल लेंस में छह केस बताए थे, तो ये दूसरा केस हुआ और ये छठा केस हुआ। एक मिनट, पहला, दूसरा, तीसरा, नहीं तीसरा केस हुआ ये, और ये छठा केस हुआ। इस तरह से जब वस्तु वक्रता के अंदर फोकस के बीच हो और दूसरा जो है जब वस्तु फोकस के अंदर में हो, ये दोनों ही केसों के सम्मिलित रूप आपका ये डायग्राम दिया हुआ है। इसको जो देखना हो तो एक बार फिर से समझने की बात करें, इसको पलट करके देखिए। कॉपी जब वो देख रहे थे ठीक है, जब इसको देखना होगा तो एक बार कॉपी घुमा लीजिएगा, कॉपी पलट कर देखिएगा समझ में आ जाएगा। ये यहीं से सीधा है, इसको पलटिए आप, ऐसे पलटिएगा तो ऐसे हो गया और इसको पलटिएगा तो इस तरह से हो गया। तो यही हमारा केस है संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का। हम इतना मेहनत संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के डायग्राम पर इसीलिए कर रहे हैं, पॉइंट पर आ जाते हैं कि आखिर डायग्राम में इतना मेहनत क्यों, इसीलिए क्योंकि संयुक्त सूक्ष्मदर्शी से रिलेटेड न्यूमेरिकल एग्जाम में हमेशा पूछे गए हैं पाँच नंबर में। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी से रिलेटेड न्यूमेरिकल एग्जाम में हमेशा पूछे गए हैं और संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का न्यूमेरिकल आप तब तक नहीं बना सकते जब तक कि आप डायग्राम नहीं बना पाते हो। सीधा सीधी बात, जब तक कि आपसे डायग्राम नहीं बनेगा तब तक आप संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का न्यूमेरिकल नहीं बना सकते। इसीलिए हम डायग्राम पर इतना मेहनत कर रहे हैं। तो हम आशा करते हैं कि आप लोग डायग्राम पर मेहनत कीजिएगा, डायग्राम आप लोग घर पर खुद बनाइए, बन जाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं बने तो वीडियो को बार बार देखिए तो कोशिश कीजिए बनाने की, और फिर हम अगले वीडियो में भी संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के डायग्राम बताने की कोशिश करेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।